हेलो फ्रेंस, विल्कम टू माई चैनल, आज मैं एक स्वीटर पेटन डिजाइन बनाऊंगी फ्रेंस, अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब जरूर करें देखे फ्रेंस, एक सलाई पे मैं 32 फंदे ले ली हूँ अब तीन फंदे को पीछे तरफ से दुसरी सलाई पे बूल लेती हूँ देखे फ्रेंस हो गया, अब एक फंदे में 4 फंदे डालेंगे एक बार उपर तरफ से सलाई डालेंगे, एक बार नीची तरफ से देखे फ्रेंस, 4 फंदे हो गया अब 6 फंदे पीछे दर्फ से बूल लेंगे वीडियो को इसकी बिलकुल लंकड़े फ्रेंस तो अच्छे से समझ में आ जाएगी देखे फ्रेंस 6 फंदे बूल लिए अब एक फंदे में 4 फंदे डालेंगे एक बार उपर से स्लाई डालके फंदे निकालेंगे एक बार नीचे से स्लाई डालेंगे देखे चार फंदे हो गया फिर एक फंदे में 4 फंदे डालेंगे इसी तरफ बूल के मैं इस लाई को पूरा कर लेती हूँ त्रिकेशलाई को पुरा कर लेते हैं फिर पीछे तरव से बूनेंगे देखिए प्रेंस यह पीछे तरव है और इसको आगे तरव से बून लेते हैं इफ बूल पंदा फंद है इसको दूसाइब पनः उतार लेते छे फंदे है फ्रेंस इसको ऐसे ही दूसरे सलाई पर उतार लेते हैं इसी तरह बून के मैं इस सलाई को पूरा कर लेती हूँ इस पीछे साइड से पूरा करके फिर आगे तरफ से बूनेंगे फ्रेंस देखे फ्रेंस ये तिसरा सलाई है आगे तरफ से दूसरा सलाई इसको पहले तीन फंदे पीछे तरफ से बून लेते हैं देखे फ्रेंस तीन फंदे हो गया अब चार फंदे को नीचे गिरा देंगे और तीन फंदे को आगे तरफ ले लेंगे और फंदे चार फंदे को पीछे तरफ करेंगे देखे फ्रेंस ये तीन फंदे आगे हो गया अभी तीन फंदे को बून लेंगे जो कि आगे साइड छे फंदे हो जाएगा देखे फ्रेंस आगे तरब 6 फंदे हो गया अभी चार फंदे का एक फंदे करेंगे एक फंदे से चार फंदे को गिरा देंगे फ्रेंस तो चार फंदे का एक फंदे हो जाएगा देखे फ्रेंस हो गया फिर अब चार फंदे को आगे करेंगे और ये तीन फंदे को पीछे साइट करेंगे देखे फ्रेंस तीन फंदे पीछे हो गया अब ये चार फंदे को आगे साइट करेंगे ये चार फंदे का एक फंदे करेंगे फ्रेंस अभी तीन फंदे को बूल लेंगे देखे फ्रेंज अब तीन फंदे को बूल लेंगे बीच में फिर हमको चैपंदे बनाना है फिर इचार फंदे को पीछे करेंगे और तीन फंदे को आगे करेंगे फिर इतीन फंदे को बूल लेंगे तो चैपंदे हो जाएगी फिर इचार फंदे का एक फंदे बना लेंगे देखे फ्रेंज चैर फंदे का एक फंदे हो गया इसी तरह मैं इसलाई को पूरा कर लेती हूँ देखे फ्रेंस ये पीछे तरफ आ गया पीछे तरफ आगे तरफ से पूरा सलाई को बून लेंगे इसी तरफ मैं बून के ये सलाई को पूरा कर लेती हूँ फिर आगे तरफ से बूनती हूँ फ्रेंस देखे फ्रेंस यह आगे तरफ है अब 6 फंदे को मैं बून लेती हूँ पीछे तरफ बून करके देखे फ्रेंस 7 फंदे हो गया अब एक फंदे में 4 फंदे डालेंगे एक बार उपर तरफ से डालेंगे एक बार नीचे तरफ से देखे फ्रेंस एक फंदे में 4 फंदे हो गया अब फिर दूसरा फंदे में मैं एक फंदे में 4 फंदे डाल रही हूँ देखे फ्रेंस दो फंदे में मैं चार फंदे डाल दी अब फिर मैं छे फंदे को बुनूंगी देखे फ्रेंस छे फंदे हो गया इसी तरह मैं इस लाई को पूरा कर लेती हूं ये पीछे बला है फ्रेंस इफूल बला फंदे को मैं दुसरी स्लाई पे भी नव बूने उतार लेती हूँ और बीच में जो छे फंदा है इसको मैं बून लेती हूँ आगे तरफ बून रखके इसी तरफ बून के मैं इस स्लाई को पूरा कर लेती हूँ फ्रेंस फिर आगे तरफ से बूनूंगी यह डिजाइन बुनने में बहुत ही असान है फ्रेंस और बुनने के बाद देखने में बहुत ही सुंदर लगता है देखे फ्रेंस यह आगे तरफ है अब मैं तीन फंदे को बून लेंगे पीछे तरफ उन रख के देखें फ्रेंस तीन फंदे हो गिया आम हम यह तीन फंदे को हम पीछे करेंगे और उधर चार फंदे को मैं आगे करेंगे देखे फ्रेंस यह चार फंदे आगे हो गया अब मैं चार फंदे का एक फंदे बनाएंगे देखे फ्रेंस चार फंदे का एक फंदे हो गया अब यह तीन फंदे को बूल लेंगे बीच में छे फंदे पुरा ना है फ्रेंस फिर तीन फंदे को आगे करेंगे और ये चार फंदे को पीछे करेंगे अब ये तीन फंदे को दूसरे स्लाई पे लेके बूल लेंगे प्रेंस देखे प्रेंस बीच में छे फंदे हो गया अब चार फंदे का एक फंदे बनाएंगे इसी तरब उनके ये शिलाई को मैं पूरा कर लेती हूँ फ्रेंस फिर ये तीन फंदे को पीछे करेंगे और चार फंदे को आगे करेंगे देखे फ्रेंस ये पीछे हो गया और चार फंदे आगे हो गया अब चार फंदे का एक फंदे बनाएंगे इसी त्रबून के फ्रेंस ये सिलाई को पूरा कर लेती हूँ देखे फ्रेंस एक फूल पूरा हो गया आप लोग को अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब जरू करें बाइब प्रेंस फिल्मि लेंगे नेक्स वीडियो में